नमस्कार दोस्तों मेरे किचन में आपका फिर से स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त सुनील शर्मा सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे फूड चेनल म्यूजिकल फूडी सैप को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए और आज हमारे किचन में हम बनाने वाले हैं ठंड में बनने वाली मालवा और निमाड की शान गराडू ये देखिए गराडू ये तरह का ये कंद मूल है जैसे सकरकंद होता है सूरन होता है परन्तु मालवा और निमाड के अलावा ये रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलेगी या तो लोग खाते नहीं या बनाते नहीं तो आज हम आपके लिए बनाने वाले हैं मालवा की रेसिपी जो शादियों में घरों में बहुत ही पाप्लर है यानि की गराडू तो आएए आज बनाते हैं गराडू दोस्तों गराडू ठंड के सीजन में बड़ी ही आसानी से बाजार में मिल जाएंगे और इसे आसानी से आप घर में बना सकते हैं ठंड का खाया हुआ सालो में और इसे कूकर में डाल कर दो सीटी आने तक पका लेंगे यह देखिए हमने इस तरह से इसको काट लिया है और अब हम इसे डाल देंगे कूकर में और इसमें जाएगा पानी नमत और साथ में हल्दी ताकि इसमें अच्छा स्वाद आ जाए तो आईए दोस्तों कूकर को करते हैं बंद और दो सीटी आने का करते हैं इंतजार तो देखिए दो सीटी हमारी आ चुकी है और हम पूरा प्रेशर निकल जाने के बाद कूकर को खोलेंगे और जो भी इसमें पानी है उसे पूरा निकाल देंगे उसे च्छान लेंगे ये देखे हैं हमने पूरा पानी ड्रेन आउट कर लिया है और हमारे गराडू अब इस फॉर्म में आ चुके हैं दोस्तों हमारे जो गराडू है ये अब आलू जैसे हो गए हैं तो जैसे हम आलू को छिलते हैं वैसे ही चाकू के माद्य हम से गराडू के उपर वाला छिलका ये निकाल देंगे देखिए इस तरह से और ऐसे जितने भी गराडू के पीसे से उसके सारे छिलके निकाल देंगे अब हमारा गराडू इस रूप में आ चुका है तो गैस पे चढ़ाएंगे कड़ाई और डालेंगे तेल अब हम तेल के गरम होने का इंतजार करेंगे और जो गराडू हमने उबाल के छील के रखे हुए थे उसे एक परफेक्ट साइज में छोटे छोटे आकार में काट लेंगे तो आईए गराडू को काट लेते हैं छोटे छोटे पीसेस में तब तक कड़ाई में जो तेल है वो भी अच्छे से गरम हो जाएगा दोस्तों गराडू बनाने में बहुत ही आसान होता है और ये इवनिंग स्नेक से जो ठंडियों में आपको बाजार में भी मिलेगी शादियों में भी मिलेगी और आप अगर इंदोर के सराफा बजार जाएंगे तो वहां की बहुत ही प्रसिद्ध है तो देखिए हमने सारे गराडूं को धीरे धीरे इस तरह से छोटे आकार में काट लिया है अब हम इसे तेल में डीफ फ्राई कर लेंगे जब तक ये अच्छे क्रिस्पी ना हो और इसे तेज आज पर ही हमें क्रिस्प होने तक फ्राई करना है तो ये देखिए सारे पीसे समने तेल में डाल लिये हैं ये समय थोड़ा सा धैरी रखने का है क्योंकि यहां पर आपको कम से कम आठ से 10 मिनिट तेज आज पर इन गराडूं को अच्छे से गोल्डन ब्राउ नहीं होने तक फ्राई करना पड़ेगा जब तक हमारे गराडू तेल में फ्राई हो रहे हैं तब तक आईए एक मसाला तयार कर लेते हैं तो ये हमने कटोरी ले लिये हैं और इस कटोरी में सबसे पहले डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरावन का और साथ में इसके डालें दोस्तों गराडू का अपना कोई टेस्ट नहीं होता है उसे चटपटा और मसालेदार बनाने के लिए हम ये जो मसाला तयार कर रहे हैं ये उस पर डालेंगे तो ये लीजी हमने ये जीरावन और चाथ मसाला मिला लिया है और इसमें अब मिक्स करेंगे नमक और साथ में ल फ्राई हुए हैं आहा आहा देखिए गराडू हमारे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं और कलर भी अब चेंज होने लगा है तो दोस्तों इसे थोड़ी देर हमें और फ्राई करना है जब तक गोल्डन ब्राउन इसका कलर नहीं हो जाए याद रखें दोस्तों इसे ओवर कु हो जाएंगे तो उसका स्वाद कड़वा हो जाएगा कई बर शादियों में हम देखते हैं कि जल्दी बाजी में सर्व करने के लिए उसका कलर थोड़ा सा खराब हो जाता है तो खाने में उतना मज़ा नहीं आता क्योंकि हम यह घर पे अपने लिए बना रहे हैं तो बहुत आई अब इसे डेस आउट कर लेते हैं एक प्लेट में पेपर नेपकीन पर हम इसे निकाल लेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रो आइल है वो निकल जाए और उसके बाद इसे हम एक बॉल में लेकर उसमें मसाला मिक्स करेंगे डेसी अंदाज में और फिर इसे गर्मा गरम सर्व करेंगे तो दोस्तों गरम गरम गराडू तयार है हमने इसे एक बरतन में निकाल लिया है अब हम इसमें मिक्स करेंगे जो चाट मसाला हमने गराडू के लिए बनाया था तो दोस्तों ये गराडू मसाला हम इसमें मिक्स कर रहे हैं जिसमें जीरावन है चाट मसाला है मिर्ची है नमक है तो आए इसे एक बार तेसी अंदाज में मिक्स कर लेते हैं ये देखिए इस तरह से अगर आप ज़्यादा मसाला पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा मसाला डाल लें अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो मिर्ची ज़्यादा डाल लें तो एक बार मिक्स करने के बाद अब हम इसमें नीचोड़ेंगे नीबू का रस दोस्तों नीबू का रस डलते से ही न गराडू खाने का जो मज़ा आएगा ओहो हो मूँ में पानी आ रहा है तो आईए नीबू का रस डालके इसे एक बर और मिक्स कर लेते हैं और गर्मा गरम मालवा की शान ठंड की जान गराडू बन के तयार है खाने के लिए तो आईए इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसका आनन लेते हैं तो आप भी बनाएए ठंड के सीजन में गरमा गरम गराडू और आनन लीजे तो क्रिस्पी गराडू मैं तो चला खाने और आपको साब साब बता दूँ कि ये मैं किसी को नहीं दूँगा ये पूरी प्लेट मैं खुद खाने वाला हूँ या इंदोरी भाशा में बोलें तो इसको सूतने वाला हूँ तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और नई रेसिपी के साथ तब तक आनन्द लेते रहिए अपना ध्यान रखिए और मेरे फूड चैनल म्यूजिकल फूडी सैप को सब्सक्राइब करना ना भूलें मैं सुनीक शर्मा आपसे इजादत लेता हूँ धन्यवाद